नमस्कार मित्रो मैं आज आपको एक ऐसा मंत्र बताती हूँ जिसको 108 बार बोलने से आपके घर में धनकी कोई कमी नहीं रहेगी और जिसकी नौकरी नहीं लगी है उसकी नौकरी लग जाएगी और पैसा इतना आएगा कि सम्हाल नहीं पाऊगे तो मैं ये मंत्र आपको बता रही हूँ ध्यान से सुनें मंत्र है बिद्ध्या बंतम यसस बंतम लक्ष्मी बंतम जनम कुरू रूपम देही जयम देही यसो देही दिसो जही मंत्र एक बार फिर से सुन लें बिद्ध्या बंतम यसस बंतम लक्ष्मी बंतम जनम कुरू रूपम देही जयम देही यसो देही दिसो जही बस अब आप एक पैन और कागज उठाईए और इस मंत्र को एक कागज में लिख लीजिए और ना दो करके घीका दिया जला लें और इस मंत्र को माता की मूर्ती के सामने एक सो आठ बार जपें मूर्ती सिरी लक्ष्मी माता की होनी चाहिए और लच्मी जी के आगे इस मंत्र को रोजाना एक सो आठ बार बोलें अब देखिए आप दो तिन हपते बाद ही आपके घर में पैसा आना शुरू हो जाएगा और यदि आप एक साल या हमेशा के लिए इस मंत्र को जप लें तो आपकी साथ पीड़ी तक धन की कमी नहीं रहेगी और धन की समापती का कोई सादन नहीं रहेगा केबल धन आएगा घर में से जाएगा नहीं और आएगा और आएगा आप समाल नहीं पाऊगे एक बार आप करके तो देखिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लें बेल आइकन दबा दें और यदि कोई समझ्चा हो तो मेरे को कमेंट में कहें यदि आपको कोई रोग है तो रोग नासक मंतर भी मेरे पास है मुझे कमेंट में लिखें मैं उसका भी वीडियो आपको बनाऊंगी